Welcome to OnlyIAS। आज है 4 July 2020। तो आइए देख लेते हैं आज के Current Affairs MCQs। यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है इसमें आपको तीन पॉइंट्स दिए गए हैं, तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं जिनकी मदद से आपको एक वेटलैंड चुनना है। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि ये one of the largest highly productive और थ्रेटेंड वेटलैंड है, जो कि जो सेंट्रल एशियन फ्लाईवे है माइग्रेटरी बर्ड्स का उसके बीच में भी पड़ता है। दूसरा स्टेटमेंट ये बोलता है कि ये जिस राज्य में पाया जाता है वेटलैंड वहां का 40% राइस प्रोडक्शन इसकी मदद से होता है। और तीसरा ये है कि स्कारलेट स्किमर, जिसे आप क्रोकोथेमिस सर्विलिया भी बोल सकते हैं, ये एक विशेष प्रकार का ड्रैगन फ्लाई है जो छोटा सा होता है, बरसात के मौसम में आपने इसे उड़ते हुए देखा होगा, वो इसी वेटलैंड में पाया जाता है। तो इस इंफॉर्मेशन की मदद से आप चुनिए, आपके पास चार चॉइसेस हैं, भोज वेटलैंड, कोल वेटलैंड या कोले वेटलैंड भी आप बोल सकते हैं, ईस्ट कोलकाता वेटलैंड या हरिके वेटलैंड। अब आपको एक हिंट तो यहां पे मिल गया है कि ये वेटलैंड किसी ऐसे राज्य में होगा जहां पर राइस का प्रोडक्शन ज्यादा होता हो, जहां पर माइग्रेटरी बर्ड्स भी आती हों। तो यहां पर अगर आपने अपना जवाब सोच लिया है तो सही जवाब बी है। हम बात कोल या फिर कोले वेटलैंड के बारे में कर रहे हैं। ये न्यूज में इसलिए था because यहां पर एक विशेष प्रकार की ड्रैगन फ्लाई पाई गई जिसे स्कारलेट स्किमर या क्रोकोथेमिस सर्विलिया कहा गया। न्यूज में इसीलिए रहा क्योंकि कोले वेटलैंड के पुचक्कल एरिया में वैसे ये प्रजाति नॉर्मली पाई जाती है। विशेष क्या रहा इस बार, ये न्यूज में क्यों आया? न्यूज में इसलिए आया क्योंकि जो मेल ड्रैगन फ्लाई होती हैं उनका कलर इस प्रजाति में ब्लड रेड होता है, जबकि जो फीमेल ड्रैगन फ्लाई होती हैं उनका कलर पेल येलो होता है, मतलब पीले रंग का होता है। लेकिन जो ड्रैगन फ्लाई यहां पर स्पॉट की गई उनमें मेल और फीमेल के एक्सटर्नल कैरेक्टर्स मिक्स्ड मिले, मतलब दोनों ही कलर मिले एक प्रजाति में। इस प्रकार की जो, जो बदलाव है इसे जेनेटिक एबरेशन या जीन विपथन कहा जाता है, मतलब जो जेनेटिक कैरेक्टर है ऑर्गेनिज्म उससे थोड़ा हटकर जेनेटिक कैरेक्टर शो करता है। टेक्निकली आप इसे गाइनैंड्रोमॉर्फिज्म कह सकते हैं। हालांकि इनकी संख्या बहुत ज्यादा नहीं पाई गई, ऐसे केवल 30 इंडिविजुअल्स ही पाए गए हैं। कोल वेटलैंड के बारे में ये थ्रिसुर, थ्रिसुर और मलापुरम जो डिस्ट्रिक्ट है केरला का वहां पर सिचुएटेड है। रामसार साइट में भी आता है। 40% राइस प्रोडक्शन स्टेट का यहीं पर मिलेगा आपको। सेंट्रल एशियन फ्लाईवे है। तो ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन कुल मिला के केरला में है, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है वो मारीच के बारे में है। मारीच है क्या आपसे पूछा गया है। आपके पास चॉइसेस हैं एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल, दूसरा लाइट आर्मर्ड मल्टीपर्पज व्हीकल, तीसरा torpedo detection and counter measure system और चौथा अनमैन्ड कॉम्बैट एरियल व्हीकल। अपना सही जवाब चुनिए। अच्छा, मारीच ये शब्द कुछ याद आ रहा है? खैर आपने जवाब सोच लिया हो तो बात करते हैं, सोच ही लिया होगा अब तक। चलिए अब बात करते हैं। मारीच रामायण का एक कैरेक्टर है जो एक गोल्डन डियर का रूप धर के आता है, जिसके बाद भगवान राम उसके पीछे जाते हैं। उसके बाद सीता का हरण किया जाता है।
तो ये नाम अगर किसी का रखा गया है तो क्या एक्सप्लेनेशन आप कहीं से जोड़ सकते हैं क्या? देखिए, इस प्रकार से हमें क्वेश्चन सॉल्व करते वक्त कोई एक रीजन निकालना चाहिए। अगर आप कोई चॉइस चुन रहे हैं तो उसका एक रीजन निकालिए। वो रीजन सही भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है। वो आपका रीजन सही निकले या गलत निकले, वो बात आप कभी नहीं भूलेंगे। मारीच के बारे में अगर आप एक एक्सप्लेनेशन जोड़ के फिर अपना ऑप्शन टिक करेंगे तो वो ऑप्शन चाहे गलत निकलेगा चाहे सही निकलेगा, आप मारीच कभी भूलेंगे नहीं। तो मारीच के क्या कैरेक्टर्स थे? मारीच का कैरेक्टर ये था कि मारीच एक डियर का रूप लेकर आ गया, एक सोने का हिरन बनकर आ गया और भगवान राम पहचान नहीं पाए, डिटेक्ट नहीं कर पाए कि ये है कौन, और वो उसके पीछे चले गए। एग्जैक्टली। तो हमने अपना खुद का मारीच तैयार कर लिया है जिसकी मदद से हम आने वाले टॉर्पीडो को डिटेक्ट कर लेंगे और उसे न्यूट्रलाइज भी करने का जो पर्पज है वो हमारा सर्व हो जाएगा। तो सही ऑप्शन आपके पास सी है, टॉर्पीडो डिटेक्शन और काउंटर मेजर सिस्टम। अब मुझे नहीं पता कि मारीच ये नाम रखते वक्त उन्होंने ये चीज सोची थी या नहीं सोची थी, लेकिन अगर आपने ये आज सोच लिया तो आप कभी नहीं भूलेंगे कि एक प्रकार का torpedo detection and counter measure system है जो टॉर्पीडोज को डिटेक्ट करेगा और हमारे जहाजों पर उसके हमले को रोकेगा। तो मारीच इंडियन नेवी ने भी हाल ही में ये इंडिजिनसली डेवलप किया गया है, टॉर्पीडो डेकॉय सिस्टम है ये, जिसका नाम मारीच रखा गया है। अब आपको अगर पिक्चराइज ना हो रहा हो ये क्या है तो मैं आपको बता देता हूं। डेकॉय का मतलब होता है किसी को लालच देना। तो ये लालच, ये लालच देता किसको? ये टॉर्पीडो को लालच देता है। टॉर्पीडो एक प्रकार की मिसाइल होती है जिसका इस्तेमाल समंदर में किया जाता है। आसान भाषा में बोलूँ तो, तो समंदर में हमला करने के लिए जिस मिसाइल का इस्तेमाल होता है उसे टॉर्पीडो कहा जाता है। इसे आप जो सबमरीन्स हैं या फिर एयरक्राफ्ट से भी छोड़ सकते हैं, शिप से भी छोड़ सकते हैं। अब ये टॉर्पीडोज जो होते हैं ये किसी भी शिप के प्रोपेलेंट का पीछा करते हैं, मतलब जो उनका फैन चलता है और उनके फैन की वजह से जो एक साउंड सिस्टम जनरेट होता है ये उसी का पीछा करके उस जहाज को हिट कर देते हैं, मार देते हैं, ठीक है, या सबमरीन को मार देते हैं। हर जहाज या सबमरीन में प्रोपेलेंट सिस्टम होता ही होता है, ठीक है। अब होता यह है कि ये जो टॉर्पीडोज होते हैं ये बहुत लंबे समय तक ट्रेवल नहीं कर सकते, आधे घंटे के बाद इनकी एनर्जी खत्म हो जाती है, ये अपने आप समाप्त हो जाते हैं। तो ये जो टॉर्पीडो डिटेक्शन सिस्टम है मारीच, ये कई प्रकार के ऐसे इक्विपमेंट्स पानी में ड्रॉप कर देगा जो same amount of energy release करेंगे जो उस प्रोपेलेंट से निकल रहा है। उससे ये टॉर्पीडो कंफ्यूज हो जाएगा कि वो जहाज एग्जैक्टली में है कहां, क्योंकि ये तो उसी प्रोपेलेंट सिस्टम की एनर्जी को ही डिटेक्ट करता है हमला करने के लिए, तो वो इसको कंफ्यूज कर देंगे। देखिए यहां पर काम करने का तरीका बताया गया है, ये करेगा क्या, डिटेक्ट करेगा, लोकेट करेगा और टॉर्पीडोज को न्यूट्रलाइज कर देगा। ये करेगा कैसे, ये कंफ्यूज कर देगा उनको और टॉर्पीडोज को डाइवर्ट कर देगा। छोटे-छोटे जो डिवाइसेस हैं वो इससे छोड़े जाएंगे जो सेम अमाउंट ऑफ एनर्जी निकालेगा जो कि किसी भी शिप या टॉर्पीडो जो, अ, सबमरीन्स होते हैं उनके प्रोपेलेंट से निकलता है। तो इससे ये टॉर्पीडोज कंफ्यूज हो जाएंगे, इधर उधर भटकते रहेंगे या फिर वो गलत टारगेट को हिट करेंगे फाइनली जब इनकी एनर्जी समाप्त हो जाएगी तो ये न्यूट्रलाइज हो जाएंगे। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे कि मारीच क्या है और मुझे उम्मीद है कि आपको याद भी रहेगा। जो अगला क्वेश्चन है वो नेशनल प्रोडक्टिविटी काउंसिल के बारे में है, एनपीसी के बारे में है। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि एक प्रकार का autonomous multipartite non profit organisation है जो कि सोसाइटी की तरह रजिस्टर्ड है। दूसरा ये बोलता है कि Tokyo based Asian productivity organisation का ही एक कॉन्स्टिट्यूएंट है, पार्ट है। तीसरा ये बोलता है कि नेशनल लेवल का ऑर्गेनाइजेशन है जो कि प्रोडक्टिविटी के कल्चर को इंडिया में प्रमोट करता है। ये ministry of fisheries, animal husbandry and dairies के अंतर्गत कार्य करता है। अब बताइए कौन सा स्टेटमेंट सही है, कौन सा गलत है। आपने अपना जवाब अगर सोच लिया हो तो चलिए मैं आपको बताता हूं। मैंने आपको एक बात कही थी, जब भी आपके सामने कोई मिनिस्ट्री दी गई हो तो अपने दिमाग में एक बात लेकर आइए, क्या इसके अलावा कोई और मिनिस्ट्री हो सकती है क्या? क्योंकि यूपीएससी मिनिस्ट्रीज देती है क्वेश्चंस में, तो आपको पता होना चाहिए। अब देखिए, अगर ये नेशनल प्रोडक्टिविटी काउंसिल की बात हो रही है, मतलब ये हर पर्पस से प्रोडक्टिविटी को एनहेंस करेगा, तो एक पार्टिकुलर मिनिस्ट्री में ये क्यों जाएगा? मतलब ये ministry of fisheries, animal husbandry या डेयरी में क्यों जाएगा, जबकि ये हर प्रकार की प्रोडक्टिविटी को एनहेंस करने का काम करेगा? बिल्कुल ये गलत है। ये गलत इसीलिए है because जब प्रोडक्टिविटी इनहेंस हो रही है तो हर प्रकार के एंटरप्राइज में इनहेंस करने की बात की जाएगी। तो ये ministry of commerce and industry के तहत आता है, उसका जो डिपार्टमेंट है DPIIT, department of promotion of industry internal trade, उसके तहत आता है। फोर्टी नाइन्थ गवर्निंग काउंसिल की मीटिंग हाल फिलहाल में हुई थी, इसीलिए ये न्यूज में रहा था। इसे 1958 में स्टैब्लिश किया गया था। अगला क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया है कि हिंदू ऑर्फन रिलीफ मूवमेंट किसके द्वारा फाउंड किया गया? हिस्ट्री का क्वेश्चन है, न्यूज में रहा होगा तभी आपसे पूछा जा रहा है, या तो वो पर्सनालिटी न्यूज में रही होगी या ये बॉडी न्यूज में रही होगी। आपके पास चॉइसेस हैं बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, सावित्रीबाई फूले, राजा राममोहन रॉय। अब देखिए तो फैक्ट है, पता होगा तो होगा, नहीं कर पाएंगे तो मतलब पता नहीं है। आपके पास जो इसके लिए सही जवाब है that is B, Lala Lajpat Rai ji ने इसे फाउंड किया था। पुणे का एक एनजीओ है जो लाल बाल पाल की जो पॉलिसी थी उसे ही रिवाइव करने का प्रयास कर रहा है। इनका उद्देश्य यह है कि जो उन्होंने कल्चरल लिंक्स डिटेक्ट किए थे और वो जो लिंक उन्होंने स्टैब्लिश करने का प्रयास किया था महाराष्ट्र और वेस्ट बंगाल के बीच में, हम उसे ही रिवाइव करेंगे। एक प्रकार का एनजीओ है जिसका नाम सरहद है। इसने एक टाइटल रखा है महाराष्ट्र बंगाल फ्रेंडशिप चैप्टर। दो ईयर लॉन्ग इवेंट होगा जिसके माध्यम से वो लाल बाल पॉलिसी की जो पॉलिसी थी उसे री एनर्जाइज करने का प्रयास करेंगे। इसे तिलक जी की जो डेथ सेंचुरी है, मतलब जो शताब्दी है, एक अगस्त को मृत्यु हुई थी तिलक जी की, तो एक अगस्त दो उन्नीस सौ बीस में हुई थी, तो 2020 को इसको लॉन्च किया जाएगा। और वन फिफ्टी जो बर्थ एनिवर्सरी होगी अरबिंदो घोष जी की, उस दिन 15 अगस्त 2022 को ये कंप्लीट होगा। लाला लाजपत राय जी ने Hindu orphan relief movement start किया था। 1895 में इन्होंने पंजाब नेशनल बैंक को स्टैब्लिश किया था, जो फर्स्ट इंडियन बैंक था जो सोनली इंडियन कैपिटल से तैयार किया गया था। इन्होंने डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी को भी पुणे में फाउंड किया था 1884 में। अगला जो क्वेश्चन है वो चार धाम परियोजना के बारे में है। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि इसमें जो काम किया जा रहा है वो इंजीनियरिंग, प्रोक्योरमेंट और कंस्ट्रक्शन मोड से किया जा रहा है। ईपीसी मोड से इस प्रोग्राम को इंप्लीमेंट किया जा रहा है। अब आपको ईपीसी मोड पता होना चाहिए, नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगी। दूसरा यह है कि जो चंबा टनल है वो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इसी प्रोग्राम के तहत तैयार किया जा रहा है, जो कि एन एच नाइन्टी फोर पर है। तो बताइए कौन सा स्टेटमेंट सही है, कौन सा गलत है। पढ़ा होगा आपने इसके बारे में तो आप अपना जवाब सोच चुके होंगे। दो के दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट हैं। ईपीसी मोड क्या है वो मैं आपको भी बता दूंगा। चंबा टनल चारधाम परियोजना के तहत ही बनाया जा रहा है, that's why it was in news. Uttarakhand में बनाया जा रहा है। चारधाम परियोजना में बारह हजार करोड़ का एक पैकेज रखा गया है, जिसके तहत जो चार धाम हैं जैसे कि गंगोत्री, केदारनाथ, यमुनोत्री और बद्रीनाथ, इनको लिंक किया जाएगा, जिससे कि एक टूरिज्म का सेंटर बन सके। ठीक है, यहाँ पर जो इंप्लीमेंटिंग एजेंसीज हैं वो Uttarakhand state public work department है, बीआरओ है और एनएचआईडीसी भी है। प्रोग्राम को ईपीसी मोड पे इंप्लीमेंट किया जाएगा। ईपीसी मोड होता क्या है? ईपीसी मोड में देखिए, जब भी कोई कंपनी कॉन्ट्रैक्ट लेती है किसी भी इंफ्रा के लिए तो उसे बहुत दिक्कतें होती हैं। लैंड एक्विजिशन नहीं हो पाता, गवर्नमेंट क्लियरेंस नहीं मिल पाता, रेगुलेटरी नॉर्म्स नहीं बन पाते। सरकार ने बोला ये सारा काम हम कर लेंगे, आप केवल इंजीनियरिंग देखिए, प्रोक्योरमेंट करिए और कंस्ट्रक्शन करिए, बाकी जो प्रोसीजरल वर्क है वो हम कर लेंगे। तो इस मॉडल को ईपीसी मॉडल कहा जाता है। जो अगला प्रश्न है वो खीर भावनी मेला के बारे में है, हाल ही में न्यूज में देखा गया। कहां सेलिब्रेट किया जाता है? लद्दाख में, जम्मू कश्मीर में, राजस्थान में, महाराष्ट्र में। खीर भावनी मेला न्यूज में था। आर्ट एंड कल्चर के पार्ट में ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। सही जवाब जम्मू एंड कश्मीर है, B is the correct answer. ठीक है, अब चूंकि देखिए पहले तो जो लद्दाख था वो जम्मू कश्मीर स्टेट का पार्ट हो जाता था, लेकिन अब ये अलग अलग यूटी हैं, तो यहां पे आपको दो चॉइसेस मिल सकती हैं, लद्दाख भी मिल सकता है, जम्मू एंड कश्मीर भी मिल सकता है। पहले ये चॉइस आपको ऐसे नहीं मिलती, ठीक है, जम्मू कश्मीर मिल जाता तो लद्दाख आपको ऑप्शन में नहीं मिलता, बट अब आपको मिल सकता है। चूंकि ये जो जम्मू एंड कश्मीर का यूटी है वहां पर एक एनुअल फेस्टिवल है, एक एनुअल फेयर है, मेला है जो वहां पर लगता है। ठीक है, जो राग्यना देवी टेम्पल है जिसे माता खीर भावनी टेम्पल भी कहा जाता है, ज्येष्ठ अष्टमी के दिन वहां पर यह फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है। ये कश्मीरी पंडित कम्युनिटी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फेस्टिवल वहां पर माना जाता है। अगला क्वेश्चन तेजस एयरक्राफ्ट के बारे में है। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि एक स्मॉलेस्ट और lightest multi role supersonic fighter aircraft है। दूसरा ये है कि इसे डीआरडीओ ने डिजाइन किया है, मेनली डीआरडीओ ने डिजाइन किया है। बताइए कौन सा स्टेटमेंट सही है, कौन सा गलत है। आपने अपना जवाब अगर सोच लिया हो तो चलिए बात करते हैं। अब सारे जो एयरक्राफ्ट हैं वो आप डीआरडीओ से ही डेवलप मत करवाइए। देखिए वैसे डीआरडीओ इसमें है, लेकिन मेनली इन्होंने डेवलप नहीं किया है। डीआरडीओ हर जगह कुछ ना कुछ हाथ तो लगा ही देता है, कोई भी अगर ऐसा कुछ डिफेंस रिलेटेड काम हो रहा है तो, बट मेनली इसे डीआरडीओ ने डेवलप नहीं किया। ये वर्ड इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसे मेनली एडीए और एचएएल के द्वारा डेवलप किया गया है, एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी और एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा। हालांकि इसमें डीआरडीओ, सीएसआईआर, बेल, इन सब ने भी अपना थोड़ा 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 कंट्रीब्यूशन दिया है, बट मेन बॉडी वही दोनों है, ठीक है। इंडियन एयरफोर्स ने भी हाल ही में Tejas M K one एफओसी को इंडक्ट किया है, that's why it was in news. जो अगला क्वेश्चन है वो कोयर जियो टेक्सटाइल के बारे में है। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि कोयर जियो टेक्सटाइल जो होता है वो एक प्रकार का नेचुरल रेजिस्टेंट होता है रॉट को लेकर, मतलब ये सड़ता नहीं है, मोल्ड करने पर इसमें दिक्कत नहीं होती, मॉइस्चर की प्रॉब्लम नहीं होती और माइक्रोबियल अटैक से भी फ्री होता है। ये परमिएबल होता है, मतलब पानी वगैरह इसके आर पार जा सकता है। नेचुरल और स्ट्रॉन्ग फैब्रिक है, हाई ड्यूरेबिलिटी होती है। ये बायोडिग्रेडेबल होता है और सॉइल स्टेबलाइजेशन में भी हेल्प करता है। कोयर के बारे में आप जानते हैं, अगर आप कोयर समझते हैं कि ये है क्या तो आप बड़े आसानी से इसको समझ जाएंगे कि इसका जो सही जवाब है वो क्या है। एक्चुअली में इसके तीन के तीनों ही स्टेटमेंट करेक्ट हैं। कोयर होता क्या है? कोयर नारियल आपने देखा होगा, उसका जो ऊपर का जटा होता है उसे ही कोयर कहा जाता है। अभी हाल ही में इंडियन रोड कांग्रेस ने यह बोला कि वो इसकी मदद से रूरल रोड का कंस्ट्रक्शन करेंगे। ये hundred, hundred percent natural fibre है और इसका नुकसान भी नहीं होता है। ये मिट्टी को बांध के रखता है, थिक वेजिटेशन में है, में भी हेल्प करता है और बाकी जो बायोडिग्रेडेबल, बायोडिग्रेडेबल है, सॉइल स्टेबलाइजेशन में हेल्प करता है। जो फीचर्स आपको पहले बताए गए वो सारे इसके बारे में करेक्ट हैं। मैपिंग का क्वेश्चन देखिए, लेक विक्टोरिया के बारे में कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है आपको ये बताना है। चार स्टेटमेंट हैं, तीन करेक्ट होंगे, एक इनकरेक्ट होगा। ये वर्ल्ड की लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है सरफेस एरिया के मुताबिक। ये शब्द इंपॉर्टेंट है, सरफेस एरिया। दूसरा, ये जो लेक का एरिया है ये तीन कंट्रीज में डिवाइडेड है, केन्या, युगांडा, तंजानिया। ये वर्ल्ड की लार्जेस्ट ट्रॉपिकल लेक है। तीसरा जो रिवर नाइल है वो व्हाइट नाइल से बनती है, व्हाइट नाइल से, जो कि लेक विक्टोरिया से ओरिजिनेट होती है। तो बताइए कौन सा स्टेटमेंट सही है, कौन सा गलत। अगर आपने अपना स्टेटमेंट आइडेंटिफाई कर लिया है, let me tell you, जो पहला स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट है, that's why it is your answer. Surface area के मुताबिक लेक विक्टोरिया दुनिया की सबसे बड़ी लेक नहीं है, रेदर नॉर्थ अमेरिका की लेक सुपीरियर सरफेस एरिया के मुताबिक सबसे बड़ी लेक है। सरफेस एरिया ये शब्द इंपॉर्टेंट है because अगर आप वॉल्यूम के हिसाब से देखेंगे तो वॉल्यूम के हिसाब से लेक विक्टोरिया दुनिया की नाइन्थ लार्जेस्ट कॉन्टिनेंटल लेक है और जो सबसे बड़ी लेक है वॉल्यूम के हिसाब से वो लेक बैकाल है। तो ऐसी कोई कंफ्यूजन आपको नहीं होनी चाहिए। बाकी ट्रॉपिकल रीजन में ये लार्जेस्ट लेक आपको मिलेगी। बाकी जो तीन देश बताए गए हैं वो आप मैप में देख सकते हैं, युगांडा, केन्या और तंजानिया में ये पड़ती है, इसीलिए इस स्टेटमेंट में तो आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। जो अगला क्वेश्चन है वहां पर आपको चार लेक्स दी गई हैं, आपको साउथ टू नॉर्थ इसे मैच करना है। Lake Tanganyika, lake Malawi, lake Kivu, lake Rukwa. गलत मत करिएगा, आपने तैयार तो किया होगा। सही जवाब सोचिए। सही जवाब अगर आपने सोच लिया है तो इसका जो सही जवाब है that is 2413। 2413। देखिए जो यहां पर रिफ्ट वैली है अफ्रीका के ईस्टर्न कोस्ट में, जिसे ईस्ट अफ्रीकन रिफ्ट कहा जाता है, वहां पर आपको सीरीज ऑफ लेक्स मिलेंगी जिन्हें अफ्रीकन ग्रेट लेक्स कहा जाता है। तो यहां पर अगर आपको इसे मैच करना है तो आपको सबसे साउथ में देखिए यहां पर लेक मालावी मिलेगा, then lake रुकवा मिलेगा, then lake Tanganyika मिलेगा, then lake यहां पर कीवू मिलेगा और यही आपका सही चॉइस में आपको साउथ टू नॉर्थ में सीक्वेंस मिल जाएगा।
बाकी कोर्सेस अवेलेबल हैं, डेडिकेटेड प्रीलिम्स प्रोग्राम, आप डेली एमसीक्यू सॉल्व करते हैं, टेस्ट सीरीज होती है, टारगेट दिया जाता है, एन सीरीज, एनसीईआरटी की समरी और videos, apart from that explanation जो टेस्ट सीरीज का होगा उसका वीडियो एक्सप्लेनेशन भी आपको मिल जाएगा। तो आप इस प्रोग्राम को अवेल कर सकते हैं। PSIR sociology optional available है, अलग से टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है, ठीक है। कल के कोर्स में जो कल का आपका वीडियो होगा उसमें आपको जो भी अफ्रीका के ग्रासलैंड्स हैं वो प्रिपेयर करके रखने हैं, उनसे क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलिएगा। इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.